सबस्काइब करें एस्ट्रॉलजर सुनिर शास्ट्री चैनल को बैल आइकन के बटन को प्रेस करें लेटिस्ट एस्ट्रॉलजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आपका स्वागत है मेरे चैनल पर और मैं हूँ सुनिर शास्री और आज हम बात करेंगे नाड़ी दोश पर क्योंकि नाड़ी दोश मिलान के अंतरगत जैसे कि अश्टकूर्ट निरधार तत्तों में नाड़ी का विशिश महत्व है नाड़ी पर विशिश नाड़ी दोश जो लगती है मैचिंग के दोरान वह वरकर्ण्या की कुंड़ी मैचिंग के दोरान विभा के लिए जो हम देखते हैं उनका भविशिश के लिए उसमें जो है नाड़ी दोश का विशिश महत्व है इस पर हमें विशिश ध्यान देना च जानते हैं नाड़ी दोश्च जो है एक ही नाड़ी लगने पर वरकन्या के भविश्य के लिए दामपत्य जीवन के लिए जो है बहुत अशुब माना गया है इसका बहुत बड़ा प्रभाव है जीवन पर क्योंकि यदि नाड़ी लगती है तो नाड़ी का दोश्या है कि वह जो है उन दोनों को उनके दामपत्य जीवन में जो अतिशे दुख प्रदान करता है उसके बाद में जो है किसी भी हद तक जो है एक दूसरे को कोई बहुत सारी प्रॉब्म्स हो सकती है या बिमार अधिशे रह सकते हैं हमेशा के लिए कोई दोनों में से एक या दोनों और यहां तक की वैधब्य योग भी बनता है वैधब्य यानि विल्वा योग भी यह नाड़ी के ही कारण होता है इसलिए विशेश कर आस्टकूट नरधारक जो मैचिंग के नरधारक तक्त्व है उनमें जो विशेश नाड़ी है उस पर भी विशेश प्रकाल से हमें फोक तो नहीं है दोनों की एक ही नाड़ी तो नहीं है क्योंकि दोनों की अगर एक ही नाड़ी हो गई तो वह नाड़ी दोश कहलाता है और नाड़ी दोश जो है काफी हद तक भहुत खराब हो सकता है अत्से दुख देने वाला वैधब्य योग बनाने वाला और वरकन्या के ल होते हैं होने चाहिए लेकि 36 में ते जितने भी हमें प्राप्तांक होते हैं यानि कि हमें जो प्राप्त होते हैं हमारी कुल्ली मैचिंग के अनुसार उसमें से 8 गुण जो है केवल नाड़ी दोश के होते हैं यदि नाड़ी दोश लग गया तो आठ गुण उसमें से कट जाते हैं माइनस हो जाते हैं और यदि मिल जाते हैं तो आठ गुण प्लस हो जाते हैं तो जो मैं प्राप्तां के हमारे जो कुल गुण हमारे जो मैचिंग हुए वो देखने की बात है कि उसमें से आठ गुण हमारे नाड़ी दोश के कटे तो नहीं यदि कटे हैं तो निश्चत ही हमें नाड़ी दोश लगा है क्योंकि आजकल के इसाब से सभी जो है सौफ्टिवेर्स को यूज करते हैं और सौफ्टिवेर्स हर जो आस्ट्रकूट मिलान है उसकी अनुसार हर टॉपिक पर जो है अपने गुड़ परदान करता है जिसक प्रकार राशी मैत्रे के पांच गुण पांच गुण पांच गुण इसी प्रकार से आठ गुण मात्र केवल नाड़े के होते हैं वो कट भी सकते हैं जुड भी सकते हैं यदि जुड़ गे तो वो अपलास हो करके आएंगे कटेंगे तो माइनस हो करके आएंगे और माइनस यदि होंगे तो निश्यती हमें नाड़ी दोश लगाया है उस नाड़ी दोश पर विशिश ध्यान हमें देने वाली बात है 27 जो नक्षत्र है अश्वन्यादी वो 27 नक्षत्र जो है तीन विभागों में तीन नाड़ियों में पांटे कए हैं आदी, मध्या और अंत्याद आई जन्ति किस प्रकार से असुनी, आर्दरा, पुनर्बसु, उत्राफाडा, हस्ता, जेश्टा, मूल, शत्विशा और पुर्व भात्रिबद ये है आदी नाड़ी के इनमें जो जन्म लिये जो बालक बालिकाएं हैं वोह आदी नाड़ी के हैं बरणी, म्रिक्ष्रा, पुक्या, पूरुफालगुनी, चित्रा, अनुरादा, पूर्वाशाडा, धनिष्टा और उत्रा भात्रिबद ये इन नक्षत्रों में उत्पन्य जो जातक हैं उनके उन बोह मध्यनाड़ी में उत्पन्य हैं उसके बाद में कृतिका, रोहनी, अश्रेशा, मघा, स्वाती, विशाका, उत्राशाडा, श्ठवन और रेवती ये जो नक्षत्र हैं इन नक्षत्रों में उत्पन्य जातक जो हैं अन्त्य नाड़ी के हैं यानि कि इन सब जिन जिन नक्षत्रों की बात मैंने की हैं ये नक्षत्र ये अन्त्य नाड़ी के व्यक्ति हैं इनकी अन्त्य नाड़ी होती है इसी प्रकार से वरकन्या का जर्म नक्षत्र एक ही नाड़ी में पढ़ना विभा के लिए अशुम माना गया है दोनों की एक ही नक्षत्र हो और एक ही नक्षत्र में नाड़ी लगती है और एक ही नक्षत्र में नाड़ी पढ़ने सरे जो है अशुम मना गया है वो किसी भी हद तक हो सकता है परस्वर वियोग हो सकता है कोई आपसी जगड़ा हो सकता है बीमारी हो सकती है या फिर वैदर की वैदर पर योग हो सकता है या फिर पूरा जीवन धन के बिना और बहुत कलेश में विपत्ती में आपत्ती जनक स्थिति में जीना पड़ सकता है तो इसलिए वर और कन्या के कुंडली मिलान के समय ये विशेश कर ध्यान देनी वाली बात है अन्या था उनका जीवन खराबो सकता है यहां तक की विभाव में बड़े विभाव के इस मिलान वर नाड़ी पर अच्छे अच्छे विद्धानों ने अपना मत दिया है उन्ही में से नारजी महराज ने भी इस पर शब्द कहें आईए सुनते हैं एक नाड़ी विवाहस्ता गुणे सरवे समनविता वर्जनी या प्रेत्नेना दम पत्यो निजनम यताहा नारजी कहते हैं कि यदि कुण्डली में सभी गुण से संपन्द यदि कुण्डली मिल रही है सभी माना कि पूरे जो है 22, 28, 30 गुण मिल रहे हैं और उसमें से यदि नाड़ी दोश लगा है नाड़ी दोश के गुण कम होगे और नाड़ी दोश लगा है तो वह सरवता त्याज है क्योंकि उन दोनों में से एक का निधन पका है इसलिए नाड़ी दोस्ट पर विशेश कर कुंडली मिलान के समय अस्टकूट मिलान के समय जो है विशेश कर नाड़ी पर भी ध्यान दें जिस प्रकार से मांगली योग पर ध्यान देते हैं उसी प्रकार से नाड़ी पर विशिष द्यान दें क्योंकि नाड़ी जो है जीवन को नाड़ी दोश लगने पर जीवन अस्त व्यस्त हो सकता है इन प्रकार से जो मैंने आपको गिना है ये तो हुआ नाड़ी दोश का प्रभाव और नाड़ी लगने का तरीका लेकिन क्या नाड़ी किस किस रूप में हम परिहार कर सकते हैं नाड़ी से छोड़ सकते हैं क्या क्या स्थितियां ऐसी हैं जिसे हम जो है नाड़ी दोश से बच सकते हैं और यदि नहीं बच सकते तो इसका उपाय क्या है और किस प्रकार से हम नाडी दोश को शान्त कर सकते हैं इसके बारे में जाने आईए नाडी दोश अपवाद जो है दोश है इस दोश से परिहार कैसे हो मतलब कैसे हम छूटे और किस किन इस्तितियों में हमें नाडी दोश नहीं लगता इस पर बात करते हैं वरकन्या की एक ही राशी हो परंतु नक्षत्र अलग अलग हो राशी एक है नक्षत्र अलग अलग है और फिर भी यदि नाडी लग रही है तो नाडी दोश हो न विध्यती नाडी दोश को नहीं मानना चाहिए दूसरी वाद वरकन्या की दोनों का जर्म नक्षत्र एक हो परंतु राशियां भिन्द भिन्द हो तो भी नाडी दोश अविचारणी है ऐसी स्थिती में भी नाडी दोश आ रहा है तो वो अविचारणी है उसे नाडी दोश को जो है छोड़ देना चाहिए यानि कि नाडी दोश अविचारणी है माइन से निकाल देने चीए वहाँ उस स्थिती में नाडी दोश नहीं लग रहा है परंतु तीसरी बातिया है कि वरकन्या दोनों का नक्षत्र एक हो परंतु चर्ण भिन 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 हो रासी भी चाहे सेम हो नक्षत्र भी सेम हो और पर चर्ण जो है नक्षत्रों के पाद भिद नहीं होना चाहिए यानि कि दोनों के चरण जो है नक्षत्र भी चाहे एक हो और नाड़ी दोश लग रहा है और अगर दोनों के नक्षत्र के पाद एक ही है इस चरण में माना पूर्वा फालगुनी नक्षत्र में पूर्वा फालगुनी दोनों का है और पूर्वा फालगुनी में प्रतम चरण में ये भी हुए है वो भी हुए है तो इस इस्तिती में नाडी दोष लगेगा लेकिन यदि नक्षत्रों में चरणों में भेद है एक परसम चरण में हुआ एक दूसरे चरण में हुआ तीसरे चोथे में तो इस इस्तिती में नाडी दोष से बचा जा सकता है ऐसे व्यक्तिय के ब्रामण वरक के ब्रामण कर्व जिनका है वह व्यक्ति उन ऐसे व्यक्तियों की या ऐसे ब्रामणों की चार्थी से भी जो ब्रामण है उनकी कुंडलियां यदि मिलाते हैं उन कुंडलियों के मद्य यदि नाड़ी दोश आता है तो वो उनके लिए विचारणिये हैं ब्र उन्हें नाड़ी दोश का कुछ शांती करने चाहिए। दूसरा जो छत्रियों के लिए यदी दोश है वो है वरण दोश, वरण दोश नहीं होना चाहिए। छत्रियों के लिए। गण दोश वैश्यों के लिए है। वैश्य है यानि व्यापार करने वाले जो लोग हैं उनको गण दोश प्रभाव कारिक है। इसलिए वो गण दोश पर विशिश्ट्यान दे। उसके बाद में योनी दोश शुद्रों के लिए है। योनी दोश का जो प्रभाव है उसके जो जगून करते हैं उसके जो शांती होने चाहिए वो जो हैं शुद्रों के लिए विशिशकर माना जाता है। दोशस्तु विप्राणम बर्ण दोशस्त शत्रिये गण दोशस्त वेश्यश्यू योनी दोशस्त पादजब। इस प्रकार से इन इन बरणों के लिए और नाड़ी दोश्त विशेशकर ब्रावमण के लिए माना जाता है। और इसी के साथ में अगर हम और भी ध्यान दें तो हमारे जो विद्ध्वान जन हैं वो ये कहते हैं कि नाड़ी दोश्त का विचार सभी जातियों कि वरकन्याओं के मिलान के समय करना जाईए। यानि ये विद्ध्वानों का मत है कि ब्रावमणों के लिए विशेशकर होता है या उसमें पंचांग में लिखाया ध्रम शास्त भी कहते हैं पर कई बार क्या होता है कि हमारे जातियों में मत्भेद होता है आप बुरा मत मानिएगा क्योंकि समय ऐसा चल रहा है और हमारा जो जो मोडिफाई जमाना है और इस मोडिफाई जमाने में बदलते जमाने में जो हैं ब्यक्ति मोडिफाई होते हैं चाहे कोई कुछ भी हो लेकिन अच्छा बनना चाहता है आप मेरी बात को समझ रहे हुए तो वो मेरे लिए भी उतना ही बराबर है आपके लिए भी बरा देना चाहिए कि जिसको हम कर रहे हैं वाकिय में उनकी स्थिति क्या है वो क्या है और उसकी अनुसार ही में लापव करना चाहिए तो अगर यह ऐसा नहीं बनता तो नाड़ी दोश लगभग सभी के लिए विचारनी है विशेशकर करक ब्रिश्टिक और मीन यह जो राशियां है तीन इन तीन राशियों के लिए विशेशकर विचारनी है प्रामणों के लिए विचारनी है यदि नाड़ी दोश के लिए अगर यह सब विचारना करें तो सभी के लिए नाड़ी दोश का विचार करना चाहिए नाड़ी दोश नहीं लगना चाहिए यदि नाड़ी दो जो हमारा ग्रंत है वह यह कहता है कि यद्दिपी वरकन्या का एक ही नक्षत्र अत्वा एक ही राशी का होने से नाड़ी दोश का परिहार माना गया है इन्होंने भी यही कहा है ग्रंत ने मूर्त संग्रा दरपड़ने भी यही कहा है कि एक ही राशी हो चाहे और एक ही नक्षत्र भी हो तो भी चलेगा एक राशी होने से चलेगा एक नक्षत्र होने से चलेगा पर एक नक्षत्र में चरणों का पादभेद नहीं होना चाहिए यानि कि नक्षत्र के भी चरण जो है सीम नहीं होने चीए नक्षत्रों में अगर चरणों में जैसे कि पहले कायमने एक प्रतम चरणों में दुतिये चरणों में तृतिये चरणों में अगर एक हुआ है और एक दुतिये में हुआ है यानि कि एक वर अगर माना बात देखो ये दोनों में समानता है वर करनिया अगर उनमें से एक प्रतम चरणिया दुतिये चरणिया में है और दूसरा वर करनिया में से कोई भी एक अगर तृतिये चोथे चरणिया प्रतम चरणिया प्रतम चरणि उसके बाद में यदि पादभेद नहीं है नक्षत्र में चरण में पादभेद नहीं है तो नाड़ी दोश का परिहार समझना चाहिए नाड़ी दोश इस दिमें बिलकुल नहीं लगेगा आगे चलते और भी जो है जोतिस ग्रंतों से हम जानते हैं एक नक्षत्र जातानाम नाड़ी दोशोन विद्यते अन्यक्ष चना नाड़ी वेदेश विवाहो वर्जिता सदा इसके बाद में जोतिस चिंता मणी जोतिस का है वो ये कहती है उस तक कहती है कि रोहणी, म्रिक्ष्रा, आद्रा, जेश्टा, कृतिका, पुक्या, श्रवन, रेविती एबं उत्तिर पादरवत इन नक्षत्रों में उत्बन जात्तों को जातिकाओं को नाड़ी दोश नहीं लगता नाड़ी दोश मान्य नहीं होता इसी प्रकार से जोतिस चिंतामणी जो है वह गरंथ जो है यह पुस्तर जो जोतिश की है वह यह कहती है नाड़ी दोश के उपर यह यह है कि नाड़ी आदे दोशों का परिहार होने की स्थिती में उनके संबंदित आदे गुणों को जोड़ कर जमा देने का भी विचार है अर्थात जब जो हमारे प्राजाब तापतांक है यानि कि जो हमारे गुण आ रहे थे अभी तक पूरे और उसमें से आठ गुण हमारे कट गए थे गुणों में जो सौफ्ट्यों के अनुसार हम जो मैचिंग करते हैं या फिर वैसे भी मैचिंग जो करते हैं उसमें जो है हमारे नाडी दोष लगा और उसमें हमारे नाडी दोष के कारण जो है आठ गुण हमारे कट गए लेकिन इन नक्षत्रों में जो मैंने आपको अभी बताया इन नक्षत्रों में यदि हम उत्पन्न हुएं तो वह जो हमारे दिखा रहा है नाडी दोष तो इन नक्षत्रों में उत्पन्न हुन से हम जातक जातिका जो भी है वह हमें नाडी दोष नहीं लगेगा और जो आठ गुण काटे गए है यानि कि उन जो प्रापतांक में से आठ गुण जो नाडी दोष के लगने से काटे गए है उसे पुना जोडने का विधान है आप जोड सकते हैं इन नक्षत्रों में उत्पन्न है तो ऐसा जोतिस सिंतामणी कहती है तो हमें गरंतों की बाते म हमें विध्वानों की विवाते माननी है और उसके बाद में जो हैं में अच्छा विवेचन करके जैसा वें इस पर विषिश प्रभाव करके जो निचोड निकाला जाएगा उसके ही अनुसार हमें आगे करने करना है तो ही हमारे लिशुब है विद्वान जनों की अनुमती सयोग लेना बहुत आउशक है इस स्थिति में आगे जानतें ब्रेत सहीता जो हमारा गरंथ है वो ये कहते हैं कि नाड़ी दोश यदी लग गया है किसी परकार से यदि नाड़ी दोश लग गया अपवाद परिहार नहीं हुआ है और अपवाद हम पर लग गया उसका दोश है तो उस दोश को किस प्रकार से हम शांत करें उसके लिए उपाए बता रहे हैं कि किसी अच्छे मूहुरत में उनकी राशी वरकर्ण्या की राशी चंद्र जो उन महीनों में चंद्रमा देखकर के अनुशान करना चाहिए मृतिंजय जाब करना चाहिए जिस मृतिंजय जाब के प्रभाव के कारण जो है उनका यह नाड़ी दोश्य संबंतित जो भी प्रॉड्लम है वो जो खतम हो सकता है इसके बारे में हमें विशेश ध्यान दे प्रभाव के अच्छे दामपत्ते जीवन के लिए मृतिंजय जाब करावे यदि नाड़ी दोश्य लगता है इसके बिशेश ध्यान दे और मृतिंजय सवालाग मृतिंजय करवावे और अच्छे सुयोग के विद्वान ब्रहामनों का वरन करें और चंद्रमा देखकर के शुब स्तिती पर शुब दिन बार पर शुब बास बार में शुब महीने में सुकल पक्ष में अनुष्ठान को करें और अनुष्ठान करके उनका होम दशांस होम करें यग्य करें और यग्य करने के पाद मृतिंजय भगवान के लिए दशांस होम का जो है दशांस तरपन और उसके बाद दशांस मार्जन और दशांस ब्रामनों को भोजन करावें और उसके साथ में नाड़ी दोश के लिए विशेशकर गाय अन, कई प्रकार का अन, गव, सुवर्ण, चाहे सोना थोड़ा दें, ज्यादा दें जो भी है, सुवर्ण, सोना, वस्त्र का दान तथा द विदाद ब्रामन यान की बारा ब्रामन एवं सुपातर जनों को यथा शक्ति भोजन दान दक्षणा प्रदान करें और उनको संतुष्ट करने करें, इसके प्रभाव से मिलान सम्मंदित जो अश्टकूट या नाड़ी जो दोश है, उसकी शांती हो जाती है, और वरकन्या कि कुंडली में नाड़ी दोश हो प्रंतो आंत्या आवश्यक, अत्यांत आवश्यक है कि परिस्तिती विभा करना यदि आवश्यक हो, तो यानि कि कहने का मतलब है कि आंत्या जो कोई भी जो नाड़ी मिल रही है, वो नाड़ी दोश है, या और भी जो अश्टकूट आदी मिलान है उन मिलानों में भी यदि कोई गड़वड है तो उन सब के लिए जो है महामरतिंजे जाप करें जिससे कि मैंने आपको विधान बताया उसके अनुसार और बारा ब्राहमनों का बरण करें भुजन के लिए और उनको जो है सुवर्ण सोना थोड़ा थोड़ा चाहे जादा ज़़ा जैसे आपकी हैसेते उसके अनुसार जो है प्रदान करें अन प्रदान करें वस्तर प्रदान करें बहुत अच्छी दक्षणा दे करके उने संतुष्ट करें और गवदान करें या गवदान करें या गवदान करें इसी से जो है विभा सं मंदित जो भी दोश है वो शब सांत होता है और यदि आप समझना पाएं हो किसी स्थेतिक हो तो आप मुझसे बात कर सकते हैं मेरे नमबर 9205574521 ये मेरे नमबर है और आप इसमे कॉल करके पता कर सकते हैं और भी जायजा ले सकते हैं इसके बारे में जोतिस सम्मदित या कुंडली से मिलान सम्मदित या पूजा यग्यादी कारियों के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं और मुझसे बात कर सकते हैं विचार विमर्स कर सकते हैं और कंसल्टेंसी आप ले सकते हैं इसी के साथ में मैं विदा लेता हूँ और भी वीडियोस में इसके उपर बनाऊंगा जैसे कि अब ये नाडी दोश्वर है उसके बाद में जो है मैं और भी वर्ण परिहार परे योनी परिहार पे और इसके बाद में जो गण परिहार है पंच शलाका है और इन सब चीज़ों पे शडास्टक पे इन सब पे जो है मैं छोटी-छोटी क्लिप्स बराऊंगा आप इ परिणाम स्तिती पर तो आपके साथ इसी प्रकार से वीडियो के मात्यम से संबंद बना रहेगा भया उसनिल शास्त्री अब आपसे बिदा लेता हूं और पुना हम अगली वीडियो के मात्यम से पुना चुड़ेंगे रादे शाम जै माता दी जैशे किष्ण झाल